सर आमिर खान की लास्ट फिल्म लाल सिंग चड़ा को काफी जादा बॉयकॉट किया गया तो और फिल्म फ्लॉप रही थी क्या लगता पठान के साथ भी ऐसा कुछ देखने को मिलेगा जी आ देखे फ्लॉप तो वाली बात तो हम कुछ नहीं कह सकते उस बारे भी लेकिन हाँ ये जरूरो है। जैसे लाल सिंग चड़ा को काफी जादा बाइकट किया रहा था पठान को भी किया जा रहा लेकिन अगर आप देखें अगर ध्यान से अगर आपने प्रॉपर फॉलो किया तो लाल सिंग चड़ा के वक भी उतना जादा bipartisan नहीं चला था जितना इस अपको क्या लगता है कि फिर भी दिल हिंदुस्तानी अहेड ऑफ टाइम थी तो चारु खाना यही जवाब दिया कि मैं यह समझता हूं कि चीजे मैं इन चीजों में जाद विश्वास नी करता हूं मैं समझता हूं चीजे तिंक्स जो है रिलेटेबल है तो है और अभी है तो है बस बात खतम उस चीज में वो विश्वास नी करता है तो सीधी सिंपल सी बात ती लाल सिंग चड़ा भी उसी प्रकार से गर आप देखें तो वो रिलेट नहीं कर पाई दर्शकों से उतना ज्यादा बात खत्म हो गई वहाँ पे ठीक है 1994 में Forrest Gump आ गई थी वो उस वक् पेल है लेकिन यह आज भी रिलेट नहीं कर पाई तो नहीं चली ओडियंस को नहीं पसंद बात खत्म होगा इसे वह से नहीं चली लेकिन पठान अलग प्रकार की फिल्म में कमर्शल एक्शन ड्रामा फिल्म है ठीक है सस्पेंस थ्रिलर देखने को मिलने वाला यह फिल्म त साथ पर सिंगल स्क्रिंग में भी बड़ा धमाका करने वाली कि फुल सिंगल स्क्रिंग चासे के सी अगर कोई करा करने क archival फिल्म में मुझे नहीं लगता के लाल संक्य थाक्षन ड़कें पाberेशन के से किया जा शकता है उम्मीद करते हैं पठान अच्छी फिल्म निक्ले लाल सिंग जैसी ना हो और अच्छा परफॉर्म करें बॉक्स आफिस